Hello everyone, welcome back to our channel. आज के इस video में मैं आप लोग के साथ में शेयर कर रही हूँ एक topic जो कि थर्ड क्लास से इंट्रोड्यूस होता है, जिसे कि राउंड ऑफ भी कहते हैं। किसी भी नंबर को estimate करना या किसी भी नंबर को राउंड ऑफ करने के क्या रूल्स होते हैं, कैसे बच्चे आसानी से इसे राउंड ऑफ कर सकते हैं किसी भी नंबर को, ये मैं आज आप लोग के साथ में शेयर करूंगी। यहाँ पर हम देखेंगे थ्री डिजिट numbers का राउंड ऑफ। एंड तक वीडियो को बिना स्किप किए ज़रूर देखिएगा ताकि अच्छे से राउंड ऑफ भी करना सीख सके बच्चे। और साथ में ही मैं कुछ क्वेश्चंस भी लेकर आऊँगी, जैसे कि एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन में कैसे आप estimate कर सकते हैं numbers को, तो उन क्वेश्चन की हेल्प से भी हम और अच्छे से इस topic को सीख पाएंगे। फर्स्ट जो नंबर है वो है 135। इसे हम दो तरह से राउंड ऑफ करना सीखेंगे, नियरेस्ट 10 एंड नियरेस्ट 100। तो सबसे पहले हम देखेंगे नियरेस्ट 10 का कैसे करना है। देखिए ये थ्री डिजिट नंबर है, ये है वंस, ये है टेंस और ये है 100। अब हमें नियरेस्ट टेंस अगर करना है तो टेंस के जस्ट पहले कौन सा नंबर आएगा, वंस प्लेस का, जो कि कितना है 5। तो हमें इस नंबर को देखना है कि ये नंबर कितना है। अगर ये नंबर 0, 1, 2, 3, 4 में से कोई नंबर है तो हमें कुछ चेंज नहीं करना है, सिर्फ यहाँ पर ज़ीरो लगाना है। लेकिन अगर ये नंबर 5, 6, 7, 8 और 9 में से कोई है तो हमें यहाँ पर क्या करना होता है, ज़ीरो तो लगाना ही है, लेकिन क्या करना होगा, प्लस वन करना होता है। किसमें, इसके जस्ट पहले वाले नंबर में। अब क्योंकि हम नियरेस्ट टेंस कर रहे हैं तो यहाँ पे 10 के जस्ट पहले क्या है, 5 है, तो 5 जो है ये इस कॉलम में आ रहा है, यानी कि ये 4 से बड़ा है, 5 है या 5 से बड़ा नंबर है, तो हम क्या करेंगे, हम वंस प्लेस पर तो ज़ीरो लिखेंगे और जो टेंस प्लेस है उसमें हम क्या करेंगे, प्लस वन कर लेंगे। तो प्लस वन करेंगे इसमें तो क्या आएगा, 4 आएगा, 3 प्लस 1 4 और 1 एज it is आ जाएगा। ये हो गया है नियरेस्ट 10। अब नियरेस्ट 100 हम देखेंगे, तो जब हम नियरेस्ट 100 देखेंगे तो हम क्या करेंगे, अब 100 वाली प्लेस पे है 1, 1 के जस्ट पहले क्या है, 3 है, तो 3 जो है वो कैसा है, 5 से छोटा है। अगर 5 से छोटा है तो कोई चेंज हमें नहीं करना है, मतलब कि 100 वाली प्लेस पर तो जो है वो आएगा ही, और यहाँ पर क्या आ जाएगा, दोनों प्लेसेस पे 0 आ जाएगा। ठीक है, अगर नियरेस्ट 10 है तो सिर्फ वंस प्लेस पर 0 आएगा, अगर नियरेस्ट 100 है तो इन दोनों प्लेसेस पे, यानी इसके पहले जितनी भी प्लेसेस है उस पर क्या आ जाएगा, 0 आ जाएगा। तो इस तरीके से ये क्वेश्चन सॉल्व होता है।
नेक्स्ट देखिए नंबर है 196। पहले हम करेंगे नियरेस्ट 10। तो नियरेस्ट 10 करने के लिए हमें क्या करना होगा, टेन प्लेस पर ये है 9, उसके जस्ट पहले क्या है 6 है, तो हम 6 देखेंगे। 6 जो है ये 5 से बड़ा है, मतलब हमें क्या करना होगा, प्लस वन करना होगा। प्लस वन हम किस में करेंगे, 9 में। अब जब 9 में हम प्लस वन करेंगे तो कितना हो जाएगा, ये 10 हो जाएगा। तो 10 का हम 0 लिखेंगे और 1 को क्या करेंगे, कैरी ओवर कर देंगे 1 के ऊपर, तो हो जाएगा वन प्लस वन टू। यहाँ पर देखिए 196 नंबर है। अब हमें इसे चेंज करना है तो यहाँ पर 6 है जो कि 5 से बड़ा है, तो यहाँ पर आ जाएगा 0। 9 में हमें प्लस वन करना है तो आ जाएगा 10। तो ये जो 0 है हम यहाँ लिखेंगे और ये जो 1 है ये हम कैरी ओवर कर देंगे 1 के ऊपर, तो वन प्लस वन टू। तो आंसर कितना आएगा इसका, 200। ये नियरेस्ट 10 ही है। अब देखिए नियरेस्ट 100 हमें करना है तो 100 वाली प्लेस पर क्या है, 1 है, 1 के जस्ट पहले क्या है 9 जो कि 5 से बड़ा है। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें 1 प्लस करेंगे, 1 प्लस करेंगे तो 1 प्लस 1 कितना हो जाएगा, 2 हो जाएगा और बाकी दोनों डिजिट्स में क्या आ जाएगा, 0 आ जाएगा। तो नियरेस्ट 100 का आंसर क्या हो जाएगा, 200 हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर नंबर है 202। अब नियरेस्ट 10 हमें करना है तो यहाँ पर है 2 जो कि क्या है 5 से छोटा है, 5 से छोटा है तो हमें कुछ ऐड नहीं करना है, सिंपल यहाँ पर क्या लिखना है 0। तो यहाँ पर तो 100 वाली प्लेस पर 2 ही रहेगा, टेंस वाली प्लेस में कुछ ऐड नहीं होगा तो 0 का 0 ही आएगा और 2 की प्लेस पर भी हम क्या लिखेंगे, 0 ही लिखेंगे, तो हो जाएगा 200। अब हमें करना है नियरेस्ट 100। तो देखिए यहाँ पर है 0, कौन सी वाली प्लेस देखेंगे, नियरेस्ट 100 है तो 100 के पहले वाली प्लेस देखेंगे, यानी कि यहाँ पर क्या है 0 है, 0 है यानी कि 5 से छोटा है, तो इसमें हम कुछ ऐड नहीं करेंगे, मतलब यहाँ पर भी हमारा क्या आंसर आएगा, 200 ही आएगा। अगर मान लीजिए यहाँ पर मिडिल में कोई बड़ा नंबर होता, 5 से बड़ा नंबर, तो हम क्या करते, यहाँ पर 1 प्लस करते तो ये 300 हो जाता। फिर नेक्स्ट नंबर है 351, इसको हम नियरेस्ट 10 करेंगे पहले। तो यहाँ पर देखिए 1 है जो कि 5 से छोटा है, नियरेस्ट 10 करना है मतलब हम कौन सा देखेंगे, टेंस प्लेस के जस्ट पहले वाला। तो ये है 1 प्लेस, वन प्लेस पे है 1, तो 1 अगर है 5 से छोटा है तो हम क्या करेंगे, इसमें कुछ प्लस नहीं करेंगे, यानी कि 3 तो एज इट इज़ ही आएगा। 100 प्लेस पर जो है, टेंस प्लेस पर भी जो है वो एज इट इज़ आएगा क्योंकि इसमें कुछ ऐड नहीं होगा, और वंस प्लेस पर क्या आ जाएगा, 0 आ जाएगा। अब नियरेस्ट 100 हमें करना है तो नियरेस्ट 100 के लिए हम क्या करेंगे, टेंस प्लेस देखेंगे। ये है 5, 5 है मतलब कि क्या होगा यहाँ पर? प्लस वन होगा। अगर फाइव या फाइव से बड़ा होगा तो प्लस वन होगा, या फाइव से छोटा होता है तो कुछ भी ऐड नहीं होता है। तो यहाँ पर फाइव है, प्लस वन हम किसमें करेंगे? हंड्रेड वाली प्लेस में करेंगे। तो थ्री प्लस वन फोर हो जाएगा और दोनों डिजिट्स में ज़ीरो आ जाएगा। अब देखिए इसी तरह से हम कन्वर्ट करते हैं नियरेस्ट टेन और नियरेस्ट हंड्रेड में। थ्री डिजिट के नंबर को करना भी बहुत आसान ही है। I hope आप लोग को ये समझ में आया होगा। अब हम यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चंस देखते हैं कि एडिशन करते टाइम और सब्ट्रैक्शन करते टाइम किस तरह से estimate करना है numbers को और फिर किस तरह से ऐड करना है या सब्ट्रैक्ट करना है। क्वेश्चन है यहाँ पर estimate the sum then check by adding. यहाँ पर estimate करना है सम को और फिर चेक करना है ऐड करके। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इन्हें चेंज करेंगे। तो जैसे 384 है, 384 को हम करेंगे। अब देखिए यहाँ पर अगर आपको लिखा हुआ नहीं है कि नियरेस्ट टेन करना है, नियरेस्ट हंड्रेड करना है, तो अगर थ्री डिजिट का नंबर है तो आपको नियरेस्ट हंड्रेड ही करना है। अगर टू डिजिट का नंबर होगा तो नियरेस्ट टेन हम करेंगे। तो नियरेस्ट हंड्रेड हमें करना है, तो हंड्रेड वाली प्लेस पर है थ्री, नियरेस्ट हंड्रेड करेंगे तो हंड्रेड वाली प्लेस के जस्ट पहले यानी कि टेंस प्लेस देखेंगे। यहाँ पर है एट, एट है यानी कि फाइव से बड़ा है, तो हम क्या करेंगे, प्लस वन करेंगे इसमें। तो थ्री प्लस वन हो जाएगा फोर और डबल ज़ीरो आ जाएगा। इसी तरह से वन हंड्रेड सेवेंटी फाइव को हम चेंज करेंगे। तो यहाँ पर देखिए हंड्रेड प्लेस पर है वन, उसके जस्ट पहले है सेवन जो कि फाइव से बड़ा है, तो हम इसमें क्या करेंगे, प्लस वन करेंगे। प्लस वन करने पर क्या आएगा, टू हंड्रेड आएगा। वन प्लस वन टू हो जाएगा। अब ये हमारे पास नंबर आ गया, हमें ऐड करना है। थ्री हंड्रेड एटी फोर की जगह हम क्या लिखेंगे, फोर हंड्रेड लिखेंगे, प्लस हम करेंगे कितना, टू हंड्रेड, और हम इसे ऐड कर देंगे। फोर प्लस टू कितना होता है, सिक्स होता है। ये हमारा आंसर आ गया है। चेक भी करना है हमें ऐड करके। तो अब हम यहाँ पर जो ओरिजिनल नंबर है वो हम रखेंगे और उन्हें ऐड करेंगे। तो फोर प्लस फाइव कितना हो जाएगा, फाइव क्योंकि बड़ा है इसे हम माइंड में रखेंगे और फोर फिंगर्स लेंगे। फाइव के आगे से काउंट करेंगे, सिक्स सेवन एट नाइन, तो यहाँ पर आ जाएगा नाइन। एट प्लस सेवन हमें करना है, एट को माइंड में रखेंगे और सेवन फिंगर्स लेंगे। तो एट के आगे से काउंट करेंगे, nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen, तो फिफ्टीन का फाइव हम यहाँ लिखेंगे, वन को कैरी ओवर करेंगे। थ्री प्लस वन करेंगे फोर, फोर प्लस वन करेंगे फाइव। तो यहाँ पर देखिए फाइव हंड्रेड फिफ्टी नाइन आया है। और जब आप इसको estimate करेंगे तब भी आपका क्या आएगा, सिक्स हंड्रेड ही आएगा। कैसे, देखिए फाइव हंड्रेड फिफ्टी नाइन है, हंड्रेड प्लेस पर है फाइव, उसके जस्ट पहले क्या है, वहाँ पर भी फाइव है। ये फाइव और फाइव से बड़ा नंबर होता है तो हम क्या करते हैं, प्लस वन करते हैं। तो यहाँ पर प्लस वन जब हम करेंगे फाइव प्लस वन सिक्स हो जाएगा और दोनों डिजिट ज़ीरो हो जाएंगे। तो ये देखिए एस्टिमेट होके भी कितना आया है, सिक्स हंड्रेड ही आया है। सेम इसी तरह से देखिए टू हंड्रेड सिक्सटी नाइन को हम पहले एस्टिमेट करेंगे। तो यहाँ पे टेंस प्लेस पर है सिक्स, सिक्स है तो हम क्या करेंगे, इसमें प्लस वन करेंगे तो हो जाएगा थ्री, तो ये हो जाएगा थ्री हंड्रेड। और फोर हंड्रेड फिफ्टीन को हमें करना है तो यहाँ पर है वन, वन है तो कोई चेंज नहीं होगा, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, फोर हंड्रेड ही रहेगा। अगर फाइव या फाइव से बड़ा होता तो हम इसमें भी प्लस वन करते। तो यहाँ पर थ्री हंड्रेड प्लस फोर हंड्रेड हम करेंगे तो ज़ीरो ज़ीरो थ्री प्लस फोर हम जब करेंगे तो कितना आएगा, सेवन आएगा। आंसर हमारा सेवन हंड्रेड हो गया है। अब हम जो ओरिजिनल नंबर है उसे ऐड करेंगे तो नाइन में फाइव ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा, नाइन के आगे से हमें काउंट करना है, टेन इलेवन ट्वेल्व थर्टीन फोर्टीन, तो यहाँ पर फोर आएगा और वन कैरी फॉरवर्ड हो जाएगा। Six plus one seven, seven plus one eight, two plus four हम करेंगे तो आएगा सिक्स, तो ये कितना आया है, सिक्स हंड्रेड एटी फोर। जब हम इसे एस्टिमेट करेंगे तब भी हमारा कितना आएगा, सेवन हंड्रेड ही आएगा, क्योंकि यहाँ पर देखिए एट है, एट है मतलब फाइव से बड़ा है तो हम क्या करेंगे, प्लस वन इसमें कर देंगे तो सिक्स प्लस वन सेवन हो जाएगा, तो आंसर हमारा क्या आएगा, सेवन हंड्रेड ही आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है estimate the difference then check by subtracting. अब हमें सब्ट्रैक्शन में Eastimation करना है तो यहाँ पर भी हम सेम करेंगे, पहले numbers को एस्टिमेट कर लेंगे, यानी टू हंड्रेड एटी सेवन को जब हम एस्टिमेट करेंगे तो कितना आएगा, क्योंकि ये थ्री डिजिट का नंबर है यानी हंड्रेड प्लेस पर है टू, तो उसके जस्ट पहले वाला नंबर हम देखेंगे एट है, एट जो कि फाइव से बड़ा है तो हम क्या करेंगे, टू में वन प्लस करेंगे तो आ जाएगा थ्री, तो ये हो जाएगा थ्री हंड्रेड। वन हंड्रेड थर्टी को हमें करना है, यहाँ पर देखिए थ्री है टेंस प्लेस पर, तो थ्री है तो हम कोई चेंज नहीं करेंगे और ये कितना आ जाएगा, वन हंड्रेड आ जाएगा। तो हम यहाँ पर थ्री हंड्रेड माइनस हंड्रेड हम करेंगे तो आ जाएगा कितना, टू हंड्रेड आ जाएगा, थ्री माइनस वन टू आएगा। अब हम इन numbers को करेंगे, फिर हम टू हंड्रेड एटी सेवन में से वन हंड्रेड थर्टी को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो सेवन माइनस ज़ीरो सेवन आएगा, एट माइनस थ्री करेंगे तो फाइव आएगा, टू माइनस वन करेंगे तो वन आएगा। तो यहाँ पर आंसर आ रहा है वन हंड्रेड फिफ्टी सेवन और जब हम वन हंड्रेड फिफ्टी सेवन को एस्टिमेट करेंगे तो हमारा आंसर टू हंड्रेड ही आएगा। फिर देखिए थ्री हंड्रेड फिफ्टी को हमें करना है तो थ्री हंड्रेड फिफ्टी यहाँ पर फाइव है, फाइव है तो हम क्या करेंगे, प्लस वन करेंगे थ्री में तो हो जाएगा फोर, तो ये हो जाएगा फोर हंड्रेड। वन हंड्रेड एटी फोर है, एट है यहाँ पर टेंस प्लेस में तो एट है तो हम क्या करेंगे, प्लस वन करेंगे क्योंकि फाइव से बड़ा है एट, तो वन प्लस करेंगे तो ये टू हंड्रेड हो जाएगा। अब हमें फोर हंड्रेड माइनस टू हंड्रेड करना है तो आंसर हमारा कितना आएगा, टू हंड्रेड आ जाएगा। अब हम numbers को करेंगे तो यहाँ पर देखिए numbers को करने पर क्या आ रहा है, यहाँ पर हमें बोरो करना होगा, टेन माइनस फोर करेंगे सिक्स आएगा, फोर्टीन माइनस एट करेंगे तो सिक्स आएगा, टू माइनस वन करेंगे तो वन आएगा और इसे भी जब हम estimate करेंगे तो क्या आएगा, टू हंड्रेड ही आएगा। नेक्स्ट यहाँ पर नंबर है फाइव हंड्रेड टेन, तो यहाँ पर देखिए वन है यानी कि फाइव से छोटा है, कोई चेंज नहीं होगा तो फाइव हंड्रेड आएगा। वन हंड्रेड नाइन्टी है, यहाँ पर नाइन है, मतलब कि हमें क्या करना होगा, प्लस वन करना होगा तो हो जाएगा टू हंड्रेड। अब फाइव हंड्रेड माइनस टू हंड्रेड हम करेंगे तो आंसर हमारा कितना आएगा, थ्री हंड्रेड आएगा। Five hundred ten minus one hundred ninety, zero minus zero zero, यहाँ पर बोरो करेंगे, इलेवन माइनस नाइन जब हम करेंगे तो आएगा टू, फोर माइनस वन करेंगे तो आएगा थ्री, थ्री हंड्रेड ट्वेंटी आया है और इसे भी जब हम estimate करेंगे तो कितना आएगा, थ्री हंड्रेड ही आएगा। तो ये था Eastimation का चैप्टर। इसमें मल्टीप्लिकेशन में भी Eastimation होता है। आप अगर वो वीडियो देखना चाहते हैं तो मुझे ज़रूर कमेंट कीजिएगा, मैं उसके ऊपर भी एक वीडियो जल्द ही बनाऊंगी। Eastimation I hope आपको बहुत अच्छे से समझ आया होगा, आपके बच्चों के लिए हेल्पफुल रहा होगा ये वीडियो। कैसा लगा है कमेंट ज़रूर कीजिएगा, पसंद आया है तो लाइक ज़रूर कीजिए, नए हैं चैनल पर तो subscribe कीजिए। Thank You For Watching.